नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री 827 शिक्षकों को आज देंगे नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन सोमवार को हाई स्कूलों के लिए नियुक्त 827 माध्यमिक शिक्षकों को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। इन सभी अभ्यर्थियों की नियुक्ति Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 2016 के माध्यम से सर्वोच्च न्यायालय के आदेश पर विभिन्न विषयों में हुई है। सर्वोच्च न्यायालय के आदेश पर ही इसी परीक्षा के माध्यम से चौंतीस सौ उनहत्तर शिक्षकों को नियुक्ति पत्र पूर्व में भी मिल चुका है। मुख्यमंत्री ने इसी वर्ष 19 मई को इन सभी शिक्षकों को नियुक्ति पत्र सौंपे थे। वहीं दूसरे चरण में विभिन्न विषयों में चयनित आठ सौ सत्ताईस शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। बता दें, इसी कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने गुरुजी ऐप की लॉन्चिंग भी करेंगे। इस ऐप के माध्यम से बच्चों को डिजिटल शैक्षणिक सामग्री उपलब्ध कराई जाएगी। इसके माध्यम से बच्चे अपना मूल्यांकन भी कर सकेंगे। इसमें कक्षा एक से बारहवीं तक की सभी पुस्तकें भी उपलब्ध रहेंगी। टेट पास पारा शिक्षकों ने घेरा कांग्रेस प्रदेश कार्यालय। Jharkhand में टेट परीक्षा पास पारा शिक्षक लगातार वेतनमान की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। अब तक राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन, मुंडन कार्यक्रम के साथ मंत्री पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर, वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव के आवास पर प्रदर्शन कर चुके राज्य भर के टेट पास पारा शिक्षकों ने रविवार को Ranchi में प्रदेश कांग्रेस कार्यालय के बाहर प्रदर्शन किया। बता दें, टेट पास पारा शिक्षकों के प्रदर्शन के मद्देनजर जिला पुलिस के जवानों को कांग्रेस कार्यालय के बाहर लगाया गया है। पार्टी ऑफिस का मुख्य गेट को बंद कर दिया गया है। कार्यालय के अंदर सिर्फ दफ्तर के स्टाफ मौजूद हैं। कांग्रेस पार्टी ऑफिस के बाहर भारी संख्या में टेट पास पारा शिक्षक धरने पर बैठे और नारेबाजी की है। Jharkhand में बत्तीस सौ तेरह जमीन माफिया चिन्हित। जमीन विवाद को लेकर होने वाली वारदातों पर लगाम के लिए पुलिस ने राज्य भर में बत्तीस सौ तेरह जमीन माफिया को चिन्हित किया है। इनमें से कई पर कार्रवाई भी शुरू कर दी गई है। संख्या के मामले में सर्वाधिक जमीन माफिया हजारीबाग रेंज में है। यहाँ इनकी संख्या ग्यारह सौ के करीब है। वहीं दूसरे स्थान पर Ranchi, जबकि तीसरे स्थान पर पलामू रेंज है। यहाँ चिन्हित जमीन माफिया की संख्या क्रमशः आठ सौ नवासी और सात सौ पैंतीस है। हालांकि सिमडेगा और धनबाद जैसे कई ऐसे जिले हैं जहां पुलिस ने इनकी संख्या शून्य मानी है। बता दें, Ranchi रेंज के पाँच जिलों में आठ सौ नवासी जमीन माफिया चिन्हित किए गए हैं।
अमर कुमार बाउरी बने बीजेपी विधायक दल के नेता। लंबे मंथन के बाद आखिर प्रदेश भाजपा को विधायक दल का नेता मिल ही गया है। पार्टी ने अनुसूचित जाति मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष अमर बाउरी को विधायक दल का नेता घोषित कर दिया है। अब तक यह ज़िम्मेदारी बाबूलाल मरांडी के पास थी, लेकिन दल बदल का मामला नहीं सुलझने की वजह से सदन के भीतर उनको मान्यता नहीं मिली हुई थी। करीब तीन साल और नौ महीने के बाद प्रदेश भाजपा को विधायक दल का नेता मिला है, जो सदन के भीतर पार्टी का नेतृत्व करेगा। वहीं पार्टी ने झामुमो छोड़कर भाजपा में आए जेपी भाई पटेल को विधानसभा में सचेतक मनोनीत किया है। बता दें, पिछले दिनों विधायक दल के नेता के चुनाव के लिए पर्यवेक्षक के तौर पर केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे Jharkhand पहुँचे थे। इजरायल युद्ध को लेकर Ranchi में विरोध प्रदर्शन। इजरायल और फिलिस्तीन के बीच युद्ध की चर्चा पूरी दुनिया में हो रही है। इस युद्ध को लेकर राजधानी Ranchi के लोग भी चिंता व्यक्त कर रहे हैं। राजधानी Ranchi के मजदूर संघ और किसान नेताओं ने इस युद्ध को लेकर इजरायल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। विरोध प्रदर्शन में एक टू, एटक, आईपीएफ समेत कई श्रमिक संगठन के नेता मौजूद रहे। प्रदर्शन में मौजूद एकटू के प्रदेश महासचिव शिवेंदु सेन ने कहा है कि जिस तरह से इजराइल ने फिलिस्तीन पर हमला कर वहां के नागरिकों की हत्या की है, यह मानवता को शर्मसार करने वाला है। एकटू नेता भुवनेश्वर केवट ने कहा है कि इजराइल को फिलिस्तीन नागरिकों को मारना बंद करना चाहिए, दुनिया को युद्ध नहीं शांति चाहिए। उन्होंने कहा है कि इजराइल को फिलिस्तीन के गाजा पर अपने अनधिकृत कब्जे से हट जाना चाहिए। सालखन मुर्मू बोले, Ranchi में 8 नवंबर को होगी जनसभा। आदिवासी सेंगेल अभियान के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि प्रकृति पूजक आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड नहीं देना उन्हें हिंदू, मुसलमान, ईसाई बनने बनाने के लिए मजबूर करना है। मुर्मू शनिवार को विधानसभा अतिथि गृह में पत्रकारों को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि सरना धर्म कोड की मान्यता देश के लगभग 15 करोड़ प्रकृति पूजक आदिवासियों के अस्तित्व, पहचान, हिस्सेदारी के लिए अहम है। यह संवैधानिक मौलिक अधिकार भी है। 2011 की जनगणना के अनुसार लगभग 50 लाख आदिवासियों ने सरना धर्म लिखा था, जबकि मान्यता प्राप्त 44 लाख जैनों ने लिखा। तब भी सरना धर्म कोड की मान्यता नहीं देना भारत के आदिवासियों को उनकी धार्मिक आज़ादी से वंचित करना है, जबरन हिंदू, मुसलमान, ईसाई बनने बनाने के लिए मजबूर करना है। दुर्गा पूजा में Jharkhand के सभी जिलों में तैनात किए जाएँगे दस हजार अतिरिक्त फोर्स। दुर्गा पूजा के दौरान राज्य के सभी जिलों में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर फोर्स तैनात के लिए पुलिस मुख्यालय के स्तर से तैयारी पूरी कर ली गई है। इस वर्ष करीब दस हजार अतिरिक्त फोर्स लगाए जाएँगे, जिनमें उनचास सौ पचहत्तर होमगार्ड के जवान भी शामिल होंगे। सबसे अधिक फोर्स की तैनाती राजधानी Ranchi के अलावा धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो सहित अन्य बड़े शहरों में होगी।
बता दें, होमगार्ड की तैनाती को लेकर पुलिस मुख्यालय आईजी अभियान एबी होमकर द्वारा गृह विभाग को प्रस्ताव भेजा गया था। इस पर गृह विभाग ने अनुमति प्रदान कर दी है। पुलिस मुख्यालय के स्तर से सभी जिलों के एसपी और रेंज डीआईजी को सुरक्षा के दृष्टिकोण से विभिन्न बिंदुओं पर निर्देशित दिया गया है। इनमें संवेदनशील इलाके पर विशेष रूप से निगरानी रखने को कहा गया है। देवघर में नवंबर से घर घर पाइप से पहुंचेगी गैस। नवंबर से देवघर शहर में पेट्रोलियम मंत्रालय से सिटी गैस परियोजना के तहत घर घर पाइपलाइन से गैस की आपूर्ति शुरू हो जाएगी। पहले फेज में देवघर के एक हज़ार लोगों को सिटी का कनेक्शन दिया जाएगा। देवघर में गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे के साथ आईओसीएल के कार्यकारी निदेशक एस के झा व जीएम शैलेंद्र कुमार सिंह की बैठक हुई है। बैठक में देवघर व मधुपुर में सिटी गैस परियोजना के कार्यों की समीक्षा हुई। सांसद ने कहा है कि फरवरी 24 में मधुपुर में सिटी गैस की आपूर्ति शुरू कर देनी है। मधुपुर में भी कार्यों में तेजी लाए। साथ ही देवघर शहर में दूसरे फेज में जितने भी सिटी गैस कनेक्शन के आवेदन देंगे उन लोगों को इस सुविधा का लाभ दिया जाएगा। इंस्पायर अवार्ड के लिए आइडिया देने में Jharkhand छठे स्थान पर। भारत सरकार की ओर से चलाए जा रहे प्रतिष्ठित इंस्पायर अवार्ड मानक के तहत आइडिया देने के मामले में Jharkhand देश भर में छठे स्थान पर है। बच्चों में वैज्ञानिक सोच विकसित करने के लिए इसकी शुरुआत की गई है। Jharkhand की ओर से इस वर्ष चालीस हज़ार आठ सौ तैंतीस छात्रों ने अपने आइडिया का रजिस्ट्रेशन कराया है। बता दें, Jharkhand अपने पड़ोसी राज्य बिहार से इस मामले में आगे है, जबकि उड़ीसा से यह पीछे रह गया है। बिहार छत्तीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे रजिस्ट्रेशन के साथ नौवें स्थान पर रहा। वहीं उड़ीसा में उनसठ हज़ार नौ सौ नौ छात्रों ने अपने आइडिया का रजिस्ट्रेशन इंस्पायर अवार्ड के लिए कराया है। सबसे अधिक रजिस्ट्रेशन राजस्थान में एक लाख अंठावन हज़ार एक सौ अट्ठाईस, वहीं कर्नाटक में एक लाख बारह हज़ार सात सौ चौवालीस और छत्तीसगढ़ में सतहत्तर हज़ार सात सौ उन्नीस विद्यार्थियों ने कराया है। लातेहार में दुर्गा पूजा को लेकर मॉक ड्रिल। Jharkhand के लातेहार में दुर्गा पूजा को लेकर शहर में पुलिस ने मॉक ड्रिल किया। उपायुक्त हिमांशु मोहन व पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन के निर्देश पर असामाजिक तत्वों से निपटने के लिए यह किया गया। एसपी ने कहा कि जिले में शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस पूरी तरह से तैयार है। जिले के कुछ इलाकों में असामाजिक तत्वों के द्वारा त्योहारों में माहौल को बिगाड़ने का प्रयास किया जाता रहा है। ऐसे असामाजिक तत्वों से निपटने के लिए इस बार पुलिस ने पूरी तैयारी कर ली है। जैप परिसर में गोरखा जवानों ने की शक्ति पूजा। शारदीय नवरात्रि की शुरुआत हो चुकी है। नवरात्रि में माँ दुर्गा के नौ रूपों की आराधना की जाती है। वैसे तो पूरा देश में माँ दुर्गा की शक्ति में लीन हो चुका है, लेकिन Ranchi में गोरखा जवानों की दुर्गा पूजा अपने आप में बेहद ही खास होती है। कलश स्थापना के साथ ही Jharkhand आर्म्स फोर्ट जैप की शक्ति पूजा शुरू हो चुकी है।
बता दें, शक्ति के उपासक माने जाने वाले गोरखा जवानों के लिए नवरात्रि बेहद ही अहम होती है। पूरे नवरात्रि गोरखा जवान अपने समाज की रक्षा, अपने हथियारों की सुरक्षा और देश की सुरक्षा के लिए मां शक्ति की आराधना करते हैं। कोल्हान में कई इनामी नक्सली पुलिस से घिरे। Jharkhand के कोल्हान में पुलिस और नक्सलियों के बीच एक बार फिर से घमासान शुरू हो चुका है। छोटी छोटी टुकड़ियों में बंटकर सुरक्षा बलों ने नक्सलियों के हर ठिकाने पर एक साथ वार किया है। पुलिस की इस कार्रवाई से नक्सलियों को न सिर्फ बड़ा नुकसान उठाना पड़ा है, बल्कि उनके शीर्ष नक्सली नेता पुलिस की घेराबंदी में फंस गए हैं। कोल्हान में नक्सलियों के द्वारा लगाए गए आईडी बम को निष्क्रिय कर पुलिस नक्सलियों की टोह में लगातार जंगल में आगे बढ़ रही है। इसी क्रम में पुलिस और नक्सलियों के बीच आधा दर्जन बार मुठभेड़ भी हुई है, जिसमें घायल एक नक्सली को पुलिस को ही रेस्क्यू करना पड़ा है। साहेबगंज के मंगल हाट में पाँच हजार एक कन्याओं ने निकाली कलश यात्रा। शारदीय नवरात्र के पहले दिन कलश स्थापना को लेकर साहेबगंज जिले के राजमहल अनुमंडल मुख्यालय सहित आसपास क्षेत्र के मंदिरों में पुरोहितों के माध्यम से कलश स्थापना कर चंडी पाठ के साथ पूजन का शुभारंभ किया गया। बता दें, राजमहल के मंगल हाट सार्वजनिक दुर्गा पूजा समिति के माध्यम से रविवार को भव्य कलश यात्रा निकाला गया, जिसमें पाँच हजार एक कन्याओं ने कन्हैया स्थान गंगा घाट से कलश में जल भरकर विभिन्न गांव का भ्रमण करते हुए मंदिर पहुंचे। कलश यात्रा का शुभारंभ एसडीओ रोशन कुमार शाह समिति के अध्यक्ष ने किया है। Jharkhand मौसम, मानसून लौटने के बाद राज्य में बारिश के आसार कम हो गए हैं। राजधानी समेत पूरे Jharkhand में हवा का रुख पूरी तरह से बदल गया है। अब यह लगातार पश्चिम दिशा से आ रही है। शुष्क हवा आने के कारण आसमान साफ है। इससे राज्य में 20 अक्टूबर तक बारिश होने की संभावना नहीं है। मौसम विभाग के अनुसार इसी बीच 16 और 17 अक्टूबर को आसमान में आंशिक बादल छा सकते हैं, जो जल्द ही साफ हो जाएंगे। मौसम विभाग के मुताबिक 20 अक्टूबर के बाद तापमान में कमी आ सकती है। हवा के रुख में परिवर्तन हो सकता है। अक्टूबर माह बीतने के करीब पश्चिमी हवा के साथ साथ उत्तर की ठंडी हवा का रुख भी Jharkhand की ओर हो सकता है। Jharkhand में 500 मेगावाट का पावर प्लांट बंद। Jharkhand में 500 मेगावाट का पावर प्लांट बंद कर दिया गया है। इसके परिणाम स्वरूप Jharkhand में बिजली संकट गहरा सकता है। दरअसल DVC Bokaro thermal power plant को बंद कर दिया गया है। बोकारो थर्मल पावर प्लांट प्रबंधन पर कोनार नदी में छाई बहाने का आरोप लगाया गया है, जिसमें बताया गया है कि कोनार नदी में छाई बहाया जा रहा है। हालांकि प्रबंधन ने प्लांट बंद के विषय में अलग कारण बताया है। बता दें, 500 मेगावाट के पावर प्लांट को डीवीसी मुख्यालय कोलकाता के निर्देश पर रविवार को स्थानीय प्रबंधन ने पूर्वाह्न लगभग साढ़े दस बजे बंद कर दिया। पावर प्लांट को जिस समय बंद किया गया उस समय प्लांट से 500 मेगावाट बिजली का उत्पादन हो रहा था।
मुख्यमंत्री ईडी समन को जेल से कैसे जोड़ रहे हैं, बीजेपी ने किया सवाल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा ईडी समन के बाद जेल जाने की बात पर पलटवार करते हुए बीजेपी प्रवक्ता ने पूछा है कि उन्हें कैसे पता है कि वे जेल जाने वाले हैं। शायद उनके अंतर्मान की आवाज़ उन्हें इसका आभास दिला रही है। इसके अलावा उन्होंने और भी बातें कही है। बता दें, भारतीय जनता पार्टी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से अपनी अंतरात्मा की आवाज़ सार्वजनिक करने की मांग की है। बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा है कि वे बताएँ कि उन्होंने प्रवर्तन निदेशालय के समन को जेल भेजने की तैयारी से कैसे जोड़ दिया, ये जनता को बताएँ। ड्रीम इलेवन ने Jharkhand के आठवीं पास सोनू को बनाया करोड़पति। हजारीबाग जिले के टाटीझरिया प्रखंड का एक युवक ड्रीम इलेवन पर टीम बनाकर करोड़पति बन गया है। बता दें, हजारीबाग जिले के टाटीझरिया प्रखंड क्षेत्र की भराजो पंचायत अंतर्गत अमनारी के कटमा टाण के आठवीं पास युवक ने मोबाइल पर ड्रीम इलेवन ऐप पर टीम बनाकर एक करोड़ रुपए जीत लिए हैं। उसकी किस्मत रातों रात ऐसी चमकी कि युवक करोड़पति बन गया। युवक का नाम सोनू कुमार है। सोनू काफ़ी समय से ड्रीम इलेवन पर अपनी टीम बनाता था, लेकिन कभी भी उसे सफलता नहीं मिली थी। इस बार उसकी किस्मत ने साथ दिया और वह करोड़पति बन गया। जब सोनू से पूछा गया कि वह इस पैसे का क्या करेगा तो उसने कहा है कि वह अभी कुछ प्लान नहीं किया है। हम कुक हैं तो हमारा फोकस इसी काम में पैसा लगाने का है। सोनू कुमार को 30% टैक्स की राशि काटकर 70 लाख रुपए ट्रांसफर कर दिए गए हैं। धन्यवाद।